Hello friends तो आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ netflix पर रिलीज हुई फिल्म BULBUL, जो लगभग डेढ़ घंटे की है। और क्या ये डेढ़ घंटे आपको इस फिल्म के लिए देना भी चाहिए या नहीं, उन्हीं सभी बातों के बारे में मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए अब ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए बात करते हैं फिल्म BULBUL की। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आपको मेरी ये मेहनत जरा सी भी पसंद आती है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं BULBUL फिल्म के प्लॉट की कुछ छोटी सी डिटेल्स के बारे में, ताकि आपको ये पता रहे कि आपको फिल्म में दिखाया क्या जा रहा है। वेल, फिल्म की कहानी फोकस करती है Tripti Dimri के कैरेक्टर BULBUL पर, जिसकी काफी कम एज में राहुल बोस के कैरेक्टर इंद्रनील के साथ करवा दी जाती है, जिसका एक जुड़वा भाई भी है और उसका नाम है महेंद्र। और महेंद्र इंद्रनील का छोटा भाई है, जिसकी पहले शादी करवा दी गई है पायल बॉम्ब के कैरेक्टर विनोदनी के साथ। लेकिन BULBUL के कैरेक्टर का ज्यादा झुकाव सत्या के कैरेक्टर के साथ है, जो BULBUL की ही एज का है। और इस कैरेक्टर का रोल प्ले किया है इस फिल्म में Avinash Tiwary ने, जिसके बाद सत्या को लॉ की पढ़ाई के लिए सीधे लंदन भेज दिया जाता है, वो भी पूरे पाँच साल के लिए। और इन पाँच सालों में घर में काफी कुछ बदल गया है, खास करके BULBUL का कैरेक्टर भी। और इसके अलावा इस हवेली के इर्द गिर्द एक चुड़ैल भी है जो सिर्फ मर्दों को ही मारती है, जिसका पता लगाने के लिए सत्या काफी ज्यादा बेकरार है। अब वो चुड़ैल कौन है और क्यों वो सभी मर्दों को मार रही है, यही सारी डिटेल्स जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी netflix पर रिलीज हुई ये डेढ़ घंटे की फिल्म BULBUL, जिसकी प्रोड्यूसर अनुष्का शर्मा है और फिल्म की कर्ता धर्ता अन्विता दत्त है। यानी उन्होंने फिल्म को डायरेक्ट भी किया है और फिल्म की कहानी भी लिखी है। अब ये इनके करियर की पहली फीचर फिल्म है एज ए डेब्यूट डायरेक्टर, और उनके दिमाग में इस फिल्म का आइडिया लगभग दस साल से था, जो कि मुझे लगता है कि टाइम के चलते उन्हें पूरी तरीके से चेंज कर देना चाहिए था, क्योंकि जिस तरीके का कॉन्सेप्ट अन्विता दत्त ने netflix को बनाकर दिया है वो सच में एक हिसाब से मैं सिंपली कहूंगा टट्टी है। जी हाँ, ये फिल्म आपका पूरा टाइम वेस्ट करती है, भले से ही फिल्म का मैसेज काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो। और सबसे पहली बात, इस फिल्म को हॉरर के जॉनर में डाला गया है, जो कि ये फिल्म बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करती, भले से ही फिल्म का डायरेक्शन आपको डराने की कोशिश क्यों ना करे। यानी देखा जाए तो फिल्म का प्रोडक्शन बहुत ही अच्छा किया गया है, खास करके फिल्म को काफी टाइम पीरियड पीछे ले जाना, लगभग साल अठारह सौ में। और इन्हीं सभी चीजों को देखकर ये फिल्म आपको प्रोडक्शन वाइज कोई भी एंगल से निराश नहीं करेगी। और रही बात फिल्म में दिखाए गए पूरे के पूरे लाल सिनेरियो की, तो उसे फिल्म के डायरेक्टर ने रक्त बीजा के कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखकर बनाया है। अब रक्त बीजा क्या है उसकी डिटेल तो आपको इस पिक को ही देखकर साफ साफ समझ में आ रहा होगा। और यही फिल्म का कॉन्सेप्ट भी है, यानी ये फिल्म आपको दिखाती है स्ट्रॉन्ग फीमेल पावर, बट उसमें भी ये फिल्म बहुत नहीं बल्कि काफी बुरी तरीके से फेल हो रही है, क्योंकि कैरेक्टर डेवलपमेंट के नाम पर आपने फिल्म में काफी अच्छे अच्छे एक्टर्स लिए हैं जिनकी परफॉर्मेंस भी इस फिल्म में उम्दा है। बट अगर आप उस कैरेक्टर को ही सही से डेवलप नहीं करोगे तो फिर चीजें यहाँ पर बहुत बुरी तरीके से मार खाती है, खास करके जंगल की वो चुड़ैल, जिसकी बैक स्टोरी को बिल्ड करने के लिए आपने बिल्कुल भी मेहनत नहीं की और बस एक छोटा सा रीजन वहां पर डाल दिया जो बिल्कुल भी फिट नहीं बैठता। यानी आपने इस फिल्म को ऐसी बीच धारा में लाकर अटका दिया जो बरसों की सुनाई गई कहानियों को एक अलग ही ढंग में पेश करती है। अब देखा जाए तो कहानी बोलने के टाइम पर ही मैं इस पूरी की पूरी फ़िल्म को स्पॉइल करने वाला था, क्योंकि सच में बिना उसके फ़िल्म की बात बिल्कुल भी नहीं की जा सकती। लेकिन ये एक स्पॉइलर फ्री वीडियो है, इसलिए मैं फ़िल्म की ज़्यादा डिटेल आपके सामने बिल्कुल भी रिवील नहीं करने वाला, क्योंकि अगर आपको फ़िल्म देखनी है तो मैं आपका मज़ाक क्यों खराब करूँ, जो कि ऑलरेडी इस फ़िल्म को देखकर आपका होगा ही। अब काफ़ी लोग अगर comment में ये कहेंगे कि फ़िल्म एक आर्ट कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखकर बनाई गई है, राजा रवि वर्मा के कॉन्सेप्ट को लेकर तो मैं उस पर भी एग्री नहीं करता। भले से ही फ़िल्म को मास ऑडियंस को छोड़कर क्लास ऑडियंस के लिए क्यों ना बनाया गया हो कि मर्दों को औरतों पर जुल्म नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी ये फ़िल्म अपनी सारी की सारी डिटेल्स हमें बिल्कुल भी क्लियर तरीके से एक्सप्लेन ही नहीं कर पाती। हालाँकि कुछ सीन फ़िल्म में उम्दा है, जैसे कि एक कैरेक्टर का ज़मीन पर खुद को घिसते हुए कैमरे की तरफ़ आगे आना और कैमरा उससे फिर दूर चला जाता है। ये डायरेक्शन हमें यही चीज़ बताता है कि औरतें एक ऐसे जाल में जी रही है जिससे वो जल्दी बाहर नहीं निकल सकती, भले से ही वो कितनी भी मेहनत क्यों ना कर ले। अब इस कॉन्सेप्ट को फ़िल्म के उसी टाइम पीरियड को ध्यान में रखकर बनाया गया है कि पहले टाइम में औरतों को किस तरीके से रखा जाता था। तो मेरे हिसाब से फ़िल्म को भी उसी तरीके से प्रमोट करना चाहिए था, ना कि हॉरर के कॉन्सेप्ट को ज़बरदस्ती का आगे रखकर, क्योंकि लोगों की काफ़ी सारी उम्मीद बंदी थी इस फ़िल्म के हॉरर से लेकर, जो इस फ़िल्म में सच में बहुत ही ज़्यादा वाहियात निकला। और ऊपर से चुड़ैल को गोली भी लगती है और उसके बाद उसका अपीयरेंस हमें एंड में दिखाया भी जाता है, जो चीज़ अब इस लॉजिक के बिल्कुल परे निकल जाती है कि अगर उसे गोली लगी तो उसका खून क्यों बह रहा था, जबकि उस कैरेक्टर को फिर से एंड में रिटर्न लाया जा रहा था। तो यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो netflix की BULBUL फ़िल्म एक और टट्टी से भरा हुआ कॉन्सेप्ट है, जिस कॉन्सेप्ट को अगर सच में बहुत नहीं बल्कि काफ़ी ज़्यादा ध्यान से अगर बनाया जाता तो ये एक अच्छी खासी फ़िल्म बनकर लोगों के सामने आती, जो कि ये नहीं है। खैर तो फ़िल्म की जितनी तारीफ़ थी, जैसे कि फ़िल्म का बीजीएम, फ़िल्म का डायरेक्शन, स्टार्स की परफॉर्मेंस और मेकअप आर्टिस्ट, यही फ़िल्म की असल जान है। इसके अलावा फ़िल्म में देखने जैसा खास तो कुछ भी नहीं है और ना ही ये फ़िल्म ये ध्यान में रखकर बनाई गई कि डेढ़ घंटे की बनते बनते ये फ़िल्म लगभग तीन घंटे की बन गई है। जी हाँ, फ़िल्म का रनिंग पेस इतना ज़्यादा स्लो है कि हर एक सीन आपको बहुत ज़्यादा बोर करेगा, जिसे शायद फ़िल्म की डायरेक्टर ने यही ध्यान में रखकर डायरेक्ट किया होगा कि प्रोडक्शन पर अच्छे खासे पैसे लगे हैं, इसलिए चीज़ों को स्क्रीन पर काफ़ी आराम से दिखाना चाहिए। खैर तो अब इस फ़िल्म की बाकी की डिटेल में इसकी रेटिंग के टाइम पर डिस्कस कर लेता हूँ, जिनमें अगर मैं बात करूँ फ़िल्म के एक्शन, हॉरर और सस्पेंस की, तो इन तीनों कैटेगरी के लिए मेरी रेटिंग रहेगी पाँच में से आधे स्टार की। जी हाँ, ये फ़िल्म यही डिजर्व करती है। और इसके अलावा कॉमेडी तो पाँच में से ज़ीरो स्टार की रेटिंग ले जाती है, जो कि फ़िल्म में है नहीं। और उसके बाद आ जाए ड्रामा पर, तो ड्रामा के लिए मेरी रेटिंग रहेगी पाँच में से दो स्टार की, क्योंकि कहानी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी, लेकिन उसका एग्जीक्यूट सच में बहुत बुरी तरीके से किया गया है। खैर अब आ जाए मासर्स ऑडियंस पर, तो जी नहीं, ये फ़िल्म मासर्स ऑडियंस के लिए तो बिल्कुल भी बनाई नहीं गई है, जिसके चलते उनके नज़र में इस फ़िल्म की रेटिंग सी माइनस की बनती है। और बात करें क्रिटिक्स की, तो कुछ क्रिटिक्स को ये फ़िल्म बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैसेज वाली लग रही है, इसलिए उनकी नज़र में इस फ़िल्म की रेटिंग बनती है बी प्लस की। और बात करें मेरी, तो मैं इस फ़िल्म को सिर्फ़ इसकी इसी स्टोरी, डायरेक्शन और बीजीएम के चलते सी प्लस की रेटिंग दूंगा, वरना ये फिल्म इसे भी बिल्कुल डिजर्व नहीं करेगी। खैर, तो netflix की BULBUL फिल्म कैसी है उसकी पूरी की पूरी डिटेल और मेरा पर्सनल ओपिनियन मैंने इस वीडियो में रख दिया है आपके सामने। लेकिन जाने से पहले फिर मैं कहूंगा कि मुझे नहीं लगता है कि आपको अपना टाइम इस फिल्म पर बिल्कुल भी वेस्ट करना चाहिए, इसलिए मेरी राय में तो ये एक स्किप फिल्म बनती है, यानी कि आप इसे इग्नोर करो और बाकी किसी दूसरे और कंटेंट के पीछे पड़ जाओ, वो ज्यादा बेटर होगा आपके लिए। लेकिन फिर भी अगर आपने ये फिल्म देखी है तो आपकी क्या राय है इस फिल्म को लेकर, उस बारे में मुझे comment कर कर जरूर बताइएगा कि BULBUL फिल्म आपको पसंद भी आई है या नहीं। और उसी के साथ साथ अगर आपको मेरी ये मेहनत जरा सी भी पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। और हाँ, इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe भी कर लीजिए और लगे तो इस बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। इससे होगा ये कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। इसलिए लाइक, Subscribe और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।